Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम ratio और प्रोपोर्शन पढ़ेंगे, जिसमें हम थोड़े से टिप्स जानेंगे, थोड़ा बेसिक जानेंगे ratio प्रोपोर्शन के बारे में और कुछ क्वेश्चंस भी सॉल्व करेंगे जो हेल्प कर सकता है आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में और भी कोई भी एग्ज़ाम्स में, क्योंकि अगर आप पढ़ोगे तो ऑब्वियसली कहीं ना कहीं तो हेल्प करेगा ही। तो आज से हम रोज़ एक वीडियो डालेंगे जो, जो मतलब आपको हेल्प करेगा, जो परसेंटेज maths की वीडियो हो सकती है या फिर इंग्लिश की वीडियो हो सकती है। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
अब थोड़ा सा पढ़ लेते हैं basic. Ratio compares two or more things of same kind. If we compare two things then ratio can be defined. Ratio मतलब किसी भी चीज़ को मतलब आ, आपको दो नंबर दिए गए होंगे, जैसे कि सपोज़ वो आपको पी बाई क्यू की फॉर्म में हो सकते हैं, फ्रैक्शन के फॉर्म में हो सकते हैं, और इसके बहुत ज़्यादा टाइप होते हैं। एक होता है duplicate ratio, duplicate ratio, sub duplicate ratio और कंपाउंडेड ratio. Ratio. तो जो डुप्लीकेट ratio होगा उसमें क्या होगा, आपको स्केयर्स में दिया गया होगा। अगर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन डालते हैं तो वो क्या किया होगा उन्होंने, स्केयर्स में दिया होगा, तो आपने उसकी स्केयर की मल्टीप्लाई करके, जैसे थ्री का थ्री का स्केयर होगा, थ्री को थ्री थ्री को तीन बार मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री को थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा नाइन, फोर को फोर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे आएगा सिक्सटीन, फाइव को करेंगे तो ट्वेंटी फाइव। तो मतलब यहाँ पे आ, ऐसे करके दिया होगा क्वेश्चन। और अगर सब डुप्लीकेट में दिया हो तो उसमें आपको स्क्वायर रूट में दिया होगा, ठीक है। डुप्लीकेट में स्क्वायर करना है और सब डुप्लीकेट में स्क्वायर रूट आएगा। उसके बाद कंपाउंडेड में आपको, कंपाउंडेड में आपको उस आ, आपको दो नंबर दिए होंगे, जैसे कि सपोज टू फाइव और थ्री सेवन यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। सो उसमें क्या करना है आपने, फर्स्ट को जो है फर्स्ट वाला नंबर होगा उसको फर्स्ट वाले के साथ मल्टीप्लाई करना है और सेकंड वाले को सेकंड वाले के साथ मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। और जैसे यहाँ पे इन्होंने क्वेश्चन दिया हुआ है two numbers are in the ratio of three by four और एलसीएम दिया हुआ है, तो एलसीएम तो आपको पता है कि सबसे पहले आपने क्या किया, two numbers are in the ratio, तो आपने इन दोनों नंबर को मल्टीप्लाई करना है, जो भी जो भी ratio में दिया होगा तो उनको मल्टीप्लाई करना है। क्योंकि ये एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है इसलिए हम इसको एक्स कंसीडर करेंगे और यहाँ पे जो एलसीएम है इसको 85 लेंगे, ठीक है। एक्स यहाँ पे रह जाएगा और ये 12 इसके नीचे आ जाएगा, जो क्या आएगा सेवन। तो सेवन यहाँ पे एक नंबर आया, लेकिन उन्होंने पूछा हुआ ग्रेटर नंबर कौन सा होगा, तो ऑब्वियसली इन दोनों में से फोर सबसे बड़ा है, तो फोर की मल्टीप्लाई हम जो एक्स निकला हुआ है उसके साथ करेंगे तो हमको आंसर मिल जाएगा। सेकंड क्वेश्चन भी सेम ऐसे ही है, पहले हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, आएगा फिफ्टीन, फिफ्टीन एक्स। इसमें क्या हुआ है, दो natural number are in the compound और इन द प्रोडक्ट, प्रोडक्ट बोला हुआ, प्रोडक्ट मतलब मल्टीप्लाई करना है इसको। तो हम क्या करेंगे, एक्स थ्री एक्स और फाइव एक्स को मल्टीप्लाई कर देंगे तो इसका स्क्वायर बन जाएगा। तो यहाँ पे सब डुप्लीकेट वाला फार्मूला लगेगा, क्योंकि इसमें स्क्वायर से हमने स्क्वायर रूट लिखना पड़ेगा। जैसे फिफ्टीन, फिफ्टीन एक्स स्क्वायर है और यहाँ पे नंबर है, तो इसको मैं करके दिखाता हूँ।
जैसे हमारा आ गया three x three x multiply five x three x multiply five x तो आएगा ट्वेंटी वन सिक्सटी। और यहाँ पे एक क्वेश्चन दिया हुआ है, इफ़ यहाँ पे कंडीशन दी हुई है, इफ़ द टू नंबर्स, अगर सपोज अब ज़रूरी थोड़ी है वो ऐसे ही देगा आपको एलसीएम, वो अलग टाइप से भी क्वेश्चन दे सकता है, तो ये अलग टाइप का कंसेप्ट है। इसमें क्या हो किया हुआ है, इसमें आपको दो नंबर दे सकता है ए वन और ए टू, मतलब यहाँ पे कोई भी सपोज Ratio हो सकता है टू फाइव थ्री नाइन ऐसे करके रेशियोज हो सकते हैं, और उनका जो सम होगा मतलब जो उनका प्लस करके होएगा उसको हम ए करके कंसीडर करेंगे, और दिस नंबर विल बी, और उसको हम ऐसे ऐसे फ्रैक्शन में लिखेंगे ए वन और कैपिटल ए और उसके बाद A one plus A two. उसके बाद अगर सपोज़ इसको क्वेश्चन में हम करते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे सॉल्व किया हुआ है, यहाँ पे दिया हुआ है थाउजेंड नंबर दिया हुआ है, जो भी यहाँ पे बड़ा नंबर होएगा ना वो वहाँ पे कैपिटल ए वाला नंबर होएगा, ठीक है। उसको डिवाइड किया गया है ए और बी में in the ratio of three and two, and then A will be received. A क्या मिलेगा हमको, तो ए हमने यहाँ पे जो कैपिटल ए है उसको हमने लेना है, मतलब उसको हमने आ, सबसे पहले हमें ए वन और ए टू तो पता चल गया, वो आया थ्री और टू। उसके बाद ये जो थ्री है वो ए है तो थ्री लिखना है। ए जो कैपिटल था वो थाउजेंड है टोटल, क्योंकि थाउजेंड है इसलिए हम यहाँ पे थाउजेंड लिखेंगे और इसको प्लस कर देंगे, तो यहाँ पे थ्री की मल्टीप्लाई थ्री थाउजेंड आ जाएगा और फाइव इसको प्लस करेंगे तो फाइव, क्योंकि ये कंडीशन यहाँ पे कंडीशन फॉलो कर रहा है। इसमें दो Ratio दिए हुए हैं, दो Ratio दिए हुए हैं थ्री और टू, और यहाँ पे एक जो बड़ा नंबर है सम जो दिया हुआ है या प्रोडक्ट दिया हुआ है वो ए है, तो यहाँ पे जो है वो थाउजेंड है वो, तो इसलिए कंडीशन को कर रहा है, इसलिए हमने ये वाला फॉर्मूला लगाया। तो इसको जब हम मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे तो आएगा सिक्स हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड यहाँ पे ऑप्शन में दिया हुआ है, तो मतलब आपने ठीक किया हुआ है। सिक्सटी, तो यहाँ पे आएगा फिफ्टीन एक्स स्क्वायर और यहाँ पे आएगा ट्वेल्व ट्वेंटी वन, ये एक्स स्क्वायर इधर ही रह जाएगा ट्वेंटी वन सिक्सटी और यहाँ पे आएगा फिफ्टीन। जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो हमारे पास फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, तो यहाँ पे आएगा सिक्स सिक्सटी सिक्स और यहाँ पे आएगा सिक्सटी फोर जा और सिक्सटी फिर से आ जाएगा वो भी फोर जा, तो यहाँ पे आएगा हमारा वन फोर्टी फोर, इसका आंसर आ गया, ठीक है वन फोर्टी फोर। लेकिन एक्स का square equal to one forty four, तो एक्स को जब हम करेंगे स्क्वायर रूट आ जाएगा वन फोर्टी फोर, तो हम ऐसे कर सकते हैं ट्वेल्व का स्क्वायर करके ये स्क्वायर रूट कैंसिल कर देंगे तो एक्स हमारा आ गया ट्वेल्व। तो अभी यहाँ पे भी इन्होंने बोला हुआ है स्मॉलर नंबर लेना है, तो थ्री और फाइव में सबसे स्मॉल है थ्री, थ्री की मल्टीप्लाई करनी है एक्स के साथ तो ट्वेल्व तो आ जाएगा थर्टी सिक्स।